नमस्कार बच्चों, आज हम समास के बारे में पढ़ेंगे। सीबीएसई की दसवीं कक्षा के प्रश्न पत्र में चार अंक के प्रश्न समास से आते हैं। आज हम इस वीडियो में समास क्या है, समास के कितने भेद होते हैं, समस्त पद क्या है, समास विग्रह करने की प्रक्रिया क्या है, इन्हीं सभी नियमों के बारे में जानेंगे। शब्द निर्माण की प्रक्रिया में समास एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। समास के बारे में जानकारी रखना विद्यार्थियों के लिए अत्यावश्यक है। अब हम समास की परिभाषा देखेंगे। दो या दो से अधिक शब्दों को मिलाकर एक नया शब्द बनाने की प्रक्रिया को समास कहते हैं। दो अलग-अलग शब्दों को जोड़कर एक नया शब्द बनाने की जो प्रक्रिया यानी जो प्रोसेस है उसे हम समास कहते हैं। आप उदाहरण देखिए, रसोई के लिए घर, यहाँ पर रसोई और घर ये दो अलग-अलग शब्द हैं। रसोई घर, हाथ के लिए कड़ी, हथकड़ी, नील है जो कमल, नील कमल, राजा का पुत्र, राजपुत्र, ये सब समास के उदाहरण हैं। अब हम समस्त पद के बारे में चर्चा करेंगे। ये समस्त पद क्या होता है? समास के नियमों से निर्मित शब्द समस्त पद कहलाता है। इसे सामासिक शब्द भी कहा जाता है। समास होने के बाद विभक्तियों के चिन्ह गायब हो जाते हैं। देखिए, जब हम दो अलग-अलग शब्दों को जोड़कर एक नया शब्द बनाता है तो जो नया शब्द बनता है उसे हम समस्त पद कहते हैं। तो उदाहरण के लिए देश के लिए भक्ति, तो इसमें दो पद आए हुए हैं, देश और भक्ति। दोनों पदों को मिलाकर के एक नया शब्द बना है, वो है देशभक्ति। और इस देशभक्ति को हम समस्त पद कहते हैं। और एक और उदाहरण देख सकते हैं, राजा का पुत्र, समस्त पद बना राजपुत्र। अब ये एक, एक नया पद हो गया। इस तरह हम देख सकते हैं कि समस्त पद में दो या दो से अधिक शब्द मिलकर नया शब्द बनता है। इस प्रकार बने नए शब्द को हम समस्त पद कहते हैं। समस्त पद में हमेशा दो पद होते हैं। समस्त पद में आया हुआ पहला पद पूर्व पद और दूसरा पद उत्तर पद कहते हैं।
उदाहरण के लिए राह के लिए घर्ष, इसका समस्त पद है राघर्ष। तो राघर्ष एक समस्त पद है। ये राघर्ष पद में दो पद होते हैं। पहला पद जो है राह, वो पूर्व पद के उदाहरण है और घर्ष को हम उत्तर पद कहते हैं। तो समस्त पद में आए हुए पदों में पहले वाला पद को हम पूर्व पद कहते हैं और दूसरा पद को हम उत्तर पद कहते हैं। तुलसी द्वारा कृत, तुलसी कृत, तो यहाँ पर तुलसी शब्द जो है वो पूर्व पद के उदाहरण है और कृत उत्तर पद का उदाहरण है। जब समस्त पद का विग्रह किया जाता है, समस्त पद में आए हुए पदों को अलग अलग करके लिखा जाता है, तो उसे हम कहते हैं समास विग्रह। किसी समस्त पद के विभिन्न पदों को उसकी विभक्ति सहित अलग करने की क्रिया को समास विग्रह कहते हैं। विग्रह का मतलब है अलग करना। उदाहरण देखिए, विद्यालय। विद्यालय एक समस्त पद है और विद्यालय समस्त पद का विग्रह है विद्या के लिए आलय। एक और उदाहरण देखिए, माता पिता। माता पिता समस्त पद का विग्रहार्थ है माता और पिता। तो इस प्रकार समस्त पद को विभक्ति सहित अलग करके लिखने की जो तरीका है, जो प्रक्रिया है, उसे कहते हैं समास विग्रह। अब हम जानेंगे समास कितने प्रकार के होते हैं। समास के छह भेद होते हैं। अव्ययीभाव समास, द्वंद्व समास, तत्पुरुष समास, बहुव्रीहि समास, द्विगु समास और कर्मधारय समास। समास के भेद में जो पहला एवं प्रमुख भेद है तत्पुरुष समास। तत्पुरुष समास की परिभाषा इस प्रकार है। तत्पुरुष समास वह समास जिसका उत्तर पद प्रधान हो तथा समस्त पद में विभक्तियों का लोप हो, उसे तत्पुरुष समास कहते हैं। अब हम जानेंगे ये उत्तर पद क्या है। मैंने पहले बताया था कि उत्तर पद वह पद है जो समस्त पद में दूसरा पद होता है। जब समस्त पद के उत्तर पद यानी दूसरा पद को प्रधानता दी जाए और बनने वाले नए पद में समस्त पद में कारक विभक्ति का लोप हो, तो ऐसे समास को तत्पुरुष समास कहते हैं। तत्पुरुष समास के उदाहरणों में कारक विभक्तियों का लोप होता है। उदाहरण देखिए, गृह में प्रवेश।
गृह प्रवेश। तो हम समस्त पद हैं गृह प्रवेश। इस समस्त पद में दूसरा पद जो है प्रवेश, इसकी प्रधानता होती है और गृह में प्रवेश, इन शब्दों को जोड़कर जब समस्त पद बना तब बीच में आने वाली विभक्ति में लुप्त हो जाता है। दूसरा उदाहरण देखिए, स्वर्गगत, स्वर्ग को गया हुआ, स्वर्ग को गया हुआ स्वर्गगत। यहाँ गद शब्द की प्रधानता होती है और एक को विभक्ति लुप्त हो जाती है। शोकाकुल, शोक से आकुल, शोक से आकुल, यहाँ पर आकुल शब्द की प्रधानता होती है और से विभक्ति गायब हो जाता है। भूख से मरा, भूख मरा, यहाँ पर भी मरा शब्द की प्रधानता होती है और शब्दों को जोड़कर समस्त पद बनाते वक्त से विभक्ति का लोप होता है। तो ये सब तत्पुरुष समास के उदाहरण हैं।